तस्वीर के सिर्फ होंठ बनाने में लगे 12 साल। किसने बनाई थी न्यूड तस्वीर? किसने किया था तस्वीर के लिए सुसाइड? 21 अगस्त 1911 फ्रांस की राजधानी पेरिस में मंडे मॉर्निंग का समय था। उस दिन काफी चहल पहल थी और लोग अपने घर से काम पर जा रहे थे कि तभी अचानक लूव्र म्यूजियम से तीन आदमी बाहर निकलते हैं। इन तीनों ने पिछली रात म्यूजियम के अंदर ही काटी थी और अब उनके हाथ में थी लूव्र म्यूजियम की एक अहम संपत्ति, जिसको ये एक कंबल में छुपाकर भाग रहे थे। ये पास के रेलवे स्टेशन पर जाकर सुबह 7:45 बजे की ट्रेन पकड़ते हैं और गायब हो जाते हैं। पूरी दुनिया इस बात से अनजान थी कि इन्होंने अभी अभी एक पेंटिंग की चोरी की है और ये कोई छोटी मोटी पेंटिंग नहीं थी, ये दुनिया की सबसे फेमस पेंटिंग the Mona Lisa की थी। आज के दिन इस एक पेंटिंग की कीमत 1000 मिलियन डॉलर यानी 83 अरब इंडियन रुपीस के बराबर है। आखिर क्या कारण है पेंटिंग में? आखिर क्या राज छुपे हैं इस मोनालिसा के अंदर? क्यों है ये वर्ल्ड की सबसे फेमस पेंटिंग? Amrican tech की वीडियो में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। मोनालिसा की पेंटिंग्स को 1503 में एक Italian artist Leonardo da Vinci के द्वारा बनाई गई थी। ये सिर्फ एक पेंटर नहीं बल्कि एक इंजीनियर, साइंटिस्ट, स्कल्प्टर, आर्किटेक्ट और थियोरिस्ट भी थे। इन्हें इतने सारे अलग अलग सब्जेक्ट की नॉलेज थी, चाहे वो पेंटिंग हो, कार्टोग्राफी हो, एस्ट्रोनॉमी हो, बॉटनी हो, हाइड्रोलॉजी हो, जियोलॉजी हो, ऑप्टिक्स हो या फिर पेलेंटोलॉजी ही क्यों ना हो। इनकी जिंदगी पर अलग से एक वीडियो बन सकता है। तो इनकी बात ज्यादा न करते हुए इनकी सबसे फेमस पेंटिंग मोनालिसा पर आते हैं। पेंटिंग पर दर्शाई गई इस औरत को लेकर लोग हमेशा से ही क्यूरियस रहे हैं। इसको लेकर सबसे पहला खुलासा किया गया था जॉर्जियो वसारी नाम के एक इटालियन आर्टिस्ट के द्वारा, जिन्होंने साल 1550 में लियोनार्डो दा विंची की आत्मकथा लिखी थी। इस चेहरे ने सदियों से दुनिया को हैरत में डाल रखा है। ये चेहरा एक ऐसी रहस्यमयी मुस्कान लिए हुए है जिसको समझना 500 सालों से एक रहस्य बना हुआ है। वसारी के अनुसार ये औरत थी लीसा घेरार्दिनी। इनकी शादी फ्लोरेंस शहर में रहने वाले एक silk trader Francesco Del Giocondo के साथ हुई थी। लियोनार्डो का कहना था कि ये पेंटिंग जियोकोंडो ने अपनी पत्नी के लिए बनवाई थी, लेकिन इस पेंटिंग को जियोकोंडो की फैमिली को कभी दी ही नहीं गई। इसमें दिलचस्प बात यह थी कि साल 1550 में खुलासा होने के बावजूद लोग मानने को तैयार नहीं थे कि वसारी ने जो बताया वो सही था। उसके बाद कई थ्योरी सामने आई कि वास्तव में ये औरत कोई और है। कुछ ने कहा कि ये औरत लियोनार्डो की गर्लफ्रेंड थी, तो किसी ने कहा कि ये इटली की किसी महारानी की पेंटिंग थी, तो किसी ने कहा कि ये लियोनार्डो की माँ थी। इसमें सबसे मजेदार बात ये थी कि ये पेंटिंग किसी और की नहीं बल्कि खुद लियोनार्डो दा विंची की थी। उन्होंने इमेजिन किया था कि वो खुद कैसे दिखते अगर वो एक औरत होते। इस थ्योरी को आर्टिस्ट लिलियन श्वार्ट्ज ने साल 1987 में एक आर्टिकल में बताया और डिजिटल टूल का इस्तेमाल करके मोनालिसा की पेंटिंग और लियोनार्डो दा विंची की तस्वीर को एक दूसरे के ऊपर रखकर दिखाया।
कि ये पेंटिंग किसी और की नहीं बल्कि लियोनार्डो da Vinci की खुद की है। लेकिन फिर 2004 में ग्यूसेप पल्लांती, जो फ्लोरेंस में रहने वाले एक इकोनॉमिक्स टीचर हैं, जिन्होंने इस पेंटिंग पर 25 साल तक रिसर्च किया और 2004 में बताया कि lisa del Giocondo Florence और टस्कनी के घेरार्दिनी परिवार की सदस्य थीं और फ्रांसिस्को डेल जियोकोंडो की पत्नी थीं। और साथ ही साथ इसका भी रिकॉर्ड मिला कि लिसा की शादी 5 मार्च 1495 में रजिस्टर हुई थी। तब लिसा की उम्र 16 साल थी और फ्रांसिस्को की उम्र करीब 30 साल थी। और जब इस पेंटिंग को बनाई गई थी तब लिसा की उम्र 24 साल थी। कहा जाता है कि लियोनार्डो ने जिस औरत की पेंटिंग बनाई है वह अपने अंदर किसी राज को छुपाए हुए है। इसी वजह से जो भी इसे पहली बार देखता है तो यह तस्वीर मुस्कुराती हुई दिखाई देती है, फिर दोबारा देखने पर इसकी मुस्कान फीकी पड़ जाती है और फिर गायब हो जाती है। और साल 2000 में हार्वर्ड के एक न्यूरोसाइंटिस्ट ने मोनालिसा की इस पेंटिंग पर रिसर्च करने के बाद ये बताया कि अगर आप खुश हैं तो आपको मोनालिसा मुस्कुराते हुए दिखेंगी, वहीं अगर आप दुखी हैं तो मोनालिसा की ये मुस्कान फीकी पड़ जाएगी। अब एक सवाल यहाँ पर यह भी उठता है कि अगर लियोनार्डो इटालियन थे और मोनालिसा भी इटालियन थी तो ये पेंटिंग फ्रांस में क्या कर रही है? बात कुछ ऐसी है कि साल 1516 में फ्रांस के राजा फ्रांसिस प्रथम लियोनार्डो दा विंची को इनवाइट करते हैं कि वो फ्रांस में आकर रहने लगे और फिर कुछ दिन बाद दा विंची इटली से फ्रांस में शिफ्ट हो जाते हैं और वो अपने साथ मोनालिसा की पेंटिंग भी साथ ले आते हैं। कहा जाता है कि दा विंची अभी भी इस पेंटिंग को पूरा नहीं कर पाए थे। 15 साल के बाद ये अभी भी इस पेंटिंग पर काम कर रहे थे, ये इसे और अच्छा बनाने की कोशिश कर रहे थे कि इसी बीच 2 मई 1519 में लियोनार्डो दा विंची का देहांत हो जाता है। तो ये पेंटिंग राजा अपने शाही खजाने में रख लेते हैं। इसके बाद 150 साल बाद 1797 में जब फ्रेंच रेवोल्यूशन हो रहा होता है तो इस पेंटिंग को राजा के महल से निकालकर लूव्र म्यूजियम में रख दी जाती है। इसी बीच मोनालिसा की पेंटिंग, जो पिछले कई सालों से अपनी रहस्यमयी मुस्कान बिखेरे हुए थी, अचानक वहां से कहीं चली गई। लेकिन कहां और किसके साथ, इस सवाल का जवाब किसी के पास नहीं था। फिर मोनालिसा की खोज के लिए दुनिया भर में पुलिस दौड़ाई गई, चप्पे चप्पे पर छापे मारे गए, लेकिन कोई कुछ बताने को तैयार नहीं था। पुलिस ने सैकड़ों लोगों को गिरफ्तार भी किया। गिरफ्तार किए जाने वालों में एक नाम था पाब्लो पिकासो, जो आगे चलकर दुनिया का महान चित्रकार बना। पिकासो शक के घेरे में इसलिए आए क्योंकि उन्होंने कुछ चोरी की पेंटिंग्स खरीदी थीं, लेकिन बाद में उन्हें रिहा कर दिया गया। इस तरह 2 साल बीत गए, लेकिन मोनालिसा का कुछ पता न चला। अब तक सब मान चुके थे कि मोनालिसा हमेशा के लिए खो गई हैं, क्योंकि इस दौरान मार्केट में उसे बेचे या खरीदे जाने की कोई खबर नहीं थी। लेकिन साल 1913 में मोनालिसा एक बार फिर खबरों में आई। पता चला कि इटली में किसी ने उसे बेचने की कोशिश की है। हुआ ये कि 29 नवंबर 1913 को इटली के एक एंटीक्स डीलर एल्फ्रेडो गैरी के पास एक खत आया, जिस पर लिखा था, लियोनार्डो दा विंची की चोरी हुई पेंटिंग मेरे पास है। ये पेंटिंग इटली के पास होनी चाहिए क्योंकि इसे बनाने वाला भी इटली का था। लेटर में नीचे लिखा था लियोनार्डो। एल्फ्रेडो ने खत का जवाब दिया और खत के जरिए ही मीटिंग फिक्स हुई। फिर 10 दिसंबर 1913 को एक 5 फुट 3 इंच का एक शख्स एल्फ्रेडो गैरी की दुकान में दाखिल हुआ। पूछे जाने पर उसने अपना नाम लियोनार्डो बताया। उसने पेंटिंग दिखाने के बदले $1 लाख यानी आज के हिसाब से लगभग 80 लाख रुपए की रकम मांगी। दोनों में सौदा तय हुआ। फिर लियोनार्डो ने डील पक्की करने के लिए जैसे ही अपना हाथ एल्फ्रेडो की तरफ बढ़ाया, दूसरी तरफ से भी एक हाथ आगे आया, लेकिन उस हाथ में हथकड़ी थी। लियोनार्डो ने गर्दन उठाई तो देखा कमरे में पुलिस आ चुकी थी। लियोनार्डो ये सारा मंजर देखकर समझ चुका था कि ये सारा खेल उसे फंसाने के लिए रचा गया है। असल में जो शख्स खुद को लियोनार्डो बता रहा था वो लूव्र म्यूजियम का शातिर चोर mastermind vincenzo peruggia था। इसी के चलते कुछ साल बाद 23 जून 1852 में फ्रांस के एक आर्टिस्ट luc maspero ने पेरिस के एक होटल की चौथी मंजिल की छत से कूदकर अपनी जान दे दी। उसने अपने सुसाइड नोट पर लिखा था कि मोनालिसा जैसी मुस्कान और सुंदरता दुनिया में किसी और के पास नहीं है और न ही कभी मोनालिसा जैसा कोई दोबारा इस धरती पर जन्म लेगा। इतना ही नहीं, म्यूजियम में इस पेंटिंग को कई लव लेटर और फ्लावर भी मिलते हैं। ये भी माना जाता है कि लियोनार्डो दा विंची के ही एक छात्र फ्रांचेस्को मेल्जी ने इसकी डुप्लीकेट पेंटिंग बनाई थी। यह पेंटिंग स्पेन की राजधानी मैड्रिड के मुजियो नेशनल देल प्रादो में रखी गई है और 1514 से 1516 के बीच उनके ही एक स्टूडेंट ने मोनालिसा का एक न्यूड वर्जन भी बनाया था, जिसकी हाथों व बॉडी की पोजीशन असली पेंटिंग की तरह ही है, जिसे मोन्ना वान्ना के नाम से जाना जाता है। कहा जाता है कि शायद यह पेंटिंग भी लियोनार्डो da Vinci ने ही बनाई थी। उम्मीद है कि Amrican Tech की यह वीडियो भी आप लोग भरपूर लाइक और शेयर करेंगे। आप लोगों के प्यार भरे कमेंट्स का बेहद शुक्रिया। मिलते हैं बहुत जल्द एक और शानदार वीडियो में।